नमस्कार साथियों मैं आमित आप सभी का आमित इस्टडे लेन पर स्वागत करता हूँ साथियों आज हम लोग पढ़ेंगे डाइस साथियों इससे पहले हम लोग एक क्लास डाइस की कर चुके हैं जिसकी लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बाक्स में दी गई है वहाँ पर जाकर आप लोग उस क्लास को देख सकते हैं अगर साथियों आप लोगो को क्लास अच्छी लगे तो क्लास को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथ में बեल आयकन को बी-प्रस कर लें जिससे कि आप लोगों को अगली वीडियो का नोटिविकिक्शन मिल सकेंगा तो साथियों चलते हैं आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं तो साथियों आज के सेशन का पहला कोश्चन ये है इसमें आप लोगों को बताना है कि दोस्तों दोग के विपरीत कौन से संख्या हो जाएगी तो साथियों आप लोगों को यहाँ पर दो dice दिये गए है इसमें सबसे पहले हम लोगों को देखना यह है कि कौन सा number जो है कि दोनों dice में कामन है तो दोस्तों अगर यहाँ पर हम लोगों देखते हैं तो यहाँ पर दो है और यहाँ पर भी दो है तो साथियों क्या करना क्या है इस दो को दोस्तों पकड़ लेना है और इससे चलना कहा है इस प्रकार से लिख लेना है इसके बाद दोस्तों इसमें दो को पकड़ लेना है चलना है क्लोक बाइस तो दोस्तों इसके बाद 6 से आएंगे आगे 4 आ जाएगा तो साथियों अगर हम लोग इस वाले पासे में clockwise चले हैं तो इस वाले पासे में भी clockwise ही चलेंगे अगर साथियों यहाँ पर anti-clockwise चलते हो तो इस वाले पासे में भी आपको anti-clockwise ही चलना पड़ेगा तो दोस्तो हम लोग यहाँ से 2 से चले थे clockwise वỏiज तीन एक फिर क्लॉकवाइश छे 4 तो देखेंगे यहाँ पर दोस्तों को यहां परसी अंशर हो जाएंगा आप सनक्रियागा है तो अगले और आप लोगों को देखेंगे इस वाले पासे में भी 6 है तो दोस्तो चे चलेंगे क्लोक-बाइश-चलेंगे-चलेंगे-पहले-पहले-फिर आएगा-पका-चार-थ-च्र. 4 इस प्रकार से लेंगे इसे बादे अगर हम लोग देखें question number 3 question number 3 दोस्तों इस प्रकार से दिया गया है आप लोगों को बताना है कि एक point के विपरीत कौन से point आएंगे तो दोस्तों इस आकरत में हमको वही देखना है कि कौन से point common है तो यहां पर अगर हम देखते हैं दोस्तों दो point इसमें भी है और दो point इसमें भी है अगर दोस्तों इन दो point को पकड़ेंगे और चलेंगे clock wise तो दोस्तों दो point से चलेंगे clock wise तो पहले आएगा आएगा आपका एक point फिर आएगा दोस्तों 5 point इसके बाद दोस्तों इस वाले dice में देखेंगे तो 2 से चलेंगे clock wise तो दोस करते हैं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि दोस्तों हम लोग किस प्रकार से विपरीत निकालते हैं तो दोस्तों चलते हैं अगले कोशन पर अगला कोशन आप लोगों को यह दिया गया है कोशन नमबर चार इसमें आप लोगों को बताना है कि एक के विपरीत कौन सा अंक होगा तो साथियों करना क्या है यहां पर देखना है दोस्तों इन डाइसों में कौन से अंक कामन है तो यहां पर देखते हैं चार इस वाले डाइस में दिया गया है और इस वाले डाइस में भी दिया गया है यहां पर भी आपको दो दिया गया है और इस वाले डाइस में तीन हो जाएगी इसके बाद दोस्तों अगर हम लोग देखें चार और दो के अपोजिट कौन संख्या हो जाएगी जो दोस्तों हमको दिख नहीं रही है संख्या है वही चार के अपोजिट हो जाएगी तो दोस्तों यहां पर दो और चार के अपोजिट कौन संख्या हो सकती ह साथियों जो हमको दिख नहीं रही है इसके पीछे कौन संख्या होंगी एक तो दोस्तो पांच हो जाएगी एक तो छे दोस्तो चार दो के पीछे कौन संख्या हो सकती है पांच या छे तो दोस्तो अगर हमको बताना है एक क्यापोजिट कौन है तो यहाँ पर तो हमको मिल गय कि एक के अपोजिट कौन है आपसन नंबर 10 का सही अंसर हो जाएगा तो साथियों चलते हैं अगले कोशन पर अगला कोशन इस प्रकार से आपको दिया गया है इसमें बताना है कि 6 के विपरित कौन से संख्या होगी तो यहां पर हमको देखना है साथियों डाइस में काउन से संख्या कामन है तो यहां पर दोस्तों अगर हम देखें एक 6 एक 6 दोस्तों दोनों डाइस में संख्या कामन है तो दोस्तों अगर जो संख्या रहे गई वो क्या हो जाएगी आपस में अपोजिट तो 2 के अपोजिट कौन संख्या है या 3 हो जाएगी अगर यहां पर एक के पोजिट पांच भी हो सकती है और चार भी हो सकती है छे के पोजिट दोस्तों पांच और चार में से कोई भी संख्या हो सकती है तो हमको बताना यह है कि छे के भीपरीत कौन संख्या है तो साथियों छे के भीपरीत पांच या चार में से कोई भी संख्या हो सक अगला कोशन दोस्तों आप लोगों को इस प्रकार से दिया गया है, आप लोगों को बताना है कि C के विपरित कौन सा लेटर हो जाएगा, तो साथियों सबसे पहले हमको यही चेक करना है कि इसमें कौन सा लेटर जो है कामन है, तो अगर हम लोग देखें यहाँ पर दोस्तों पर दोस्तों आपका रह गया रह गया तोस्तों यहां वह देखें CEO से को बताना किसका पोस्थ सातियों तो दुस्तों उमीद करते हैं कि आप लोगों को Session समझ में आया होगा अगर साथियों आप लोगों को Session अच्छा लगा हो तो Session को Like और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें साथी में आप लोग बेल आइकन को विप्रस कर लें जिससे कि आप लोगों को अगली वीडियो का नूटिफिक्षन मिल सके साथियों मिलते हैं आप लोगों को अगले सेशन में धन्यवाद